हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। तो जैसा कि हम बात करने वाले हैं आज ssc gd के एग्ज़ाम के बारे में, जिसका फाइनल प्रोस फाइनल मेरिट आने वाली है। और इसका देखा जाए तो सभी काम प्रॉपर हो चुका है, जैसे मेडिकल, फिजिकल, डीएमई, आरएमई जो एक सेंटर का बचा होगा वो आज कंप्लीट हो जाएगा और मतलब लगभग मान सकते हैं कि कंप्लीट हो चुका है। तो काफ़ी सारे बच्चे जो हैं वो मेरिट को लेकर काफ़ी काफ़ी लोग परेशान हैं और दिन दिन भर देख रहे हैं कि वीडियो वगैरह देख रहे हैं कि कितना जाएगा कितना जाएगा। एक व्यक्ति दो दो तीन तीन वीडियो दिन भर में बनाया जा रहा है कि इतना जाएगा, किसी वीडियो में वो कम बता देता है, किसी में ज़्यादा बता देता है, किसी में एवरेज बता देता है। तो दिन भर बच्चों को परेशान कर रखा है और उन लोग वो लोगों को खुद को नहीं पता कि मेरिट कितनी क्या जाने वाली है। जैसा कि मैं आपको दिख रहा होगा, ssc gd की पीडीएफ मैं ओपन करके बैठा हूँ जो पीएफटी की है और फाइनल मेरिट की मैं बात करने वाला हूँ। देखो, एक बात मैं आप लोगों को बता दूँ कि मेरिट का ऐसा है कि कितनी जाएगी और कितनी जाएगी और किसी को कुछ नहीं पता। यहाँ तक कि रिज़ल्ट का भी किसी को कुछ नहीं पता कि कुछ लोग बता रहे हैं छब्बीस तारीख के बाद आ जाएगा, कुछ लोग बोल रहे हैं तेईस तारीख को आ जाएगा, कुछ मतलब किसी को नहीं पता। अभी तो यहाँ तक कि उनका जो डिपार्टमेंट वाले हैं उनको भी नहीं पता, क्योंकि प्रोसेस जिस हिसाब से कंप्लीट होती है उसी के बाद पता चलता है कि कि जब काम कंप्लीट हुआ है उसके बाद ही तो हम डिसाइड कर पाएंगे कि मेरिट कितने क्या कितनी तारीख को लगानी चाहिए, कितना कब करना चाहिए। तो देखा जाए तो मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि कुछ लोग ऐसा बता रहे हैं कि मेरिट जो है दो से तीन नंबर जाएगी, चार से पाँच नंबर जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरिट देखो, आप लोगों को सबको पता है कि आज का टाइम जो है वो कंपटीशन का टाइम है। मेरिट तो जाएगी ही सही, अच्छी कम से कम सात से आठ नंबर प्लस तो जाएगी ही सही, क्योंकि कारण यह है कि हाँ ये बात भी है कि पिछली बार जितनी तो नहीं जाएगी, क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था आप सभी को पता है कि पिछली बार पिछली बार ऐसा हुआ था कि कोविड का टाइम के चक्कर में एज रिलैक्सेशन हर कैटेगरी को दिया गया था। यहाँ तक कि ninety seven ninety eight date of birth थी जनरल कैटेगरी में, उन लोगों ने भी फॉर्म अप्लाई किया था और बाकी जिनको एज रिलैक्सेशन था उनको भी और ज़्यादा मिला था। तो हर कैटेगरी में बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिला था। लेकिन इस बार बिल्कुल भी नहीं ऐसा होने वाला है। खासकर जनरल वालों को डर लग रहा है कि हमारा कट ऑफ बहुत ज़्यादा चले जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इस बार केवल जनरल की और ई डब्ल्यू एस की एज जो क्राइटेरिया है वो तेईस साल तक का ही है। तो तेईस साल वाले बच्चे जो होते हैं वो ज़्यादा बड़े नहीं होते, सब छोटे बच्चे होते हैं जिनमें कंपटीशन है जनरल ई डब्ल्यू एस में। बाकी कैटेगरी में भी ज़्यादा कंपटीशन नहीं है।
और कंपटीशन हो है भी तो आपको पता ही है कि जनरल से तो कम नहीं है उनकी, जनरल तो हाई का नहीं है, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं। जिस भी व्यक्ति के सात से आठ नंबर प्लस है वो अपने आप को सेफ समझता है। बाकी अदर जो स्टेट हैं, देखो देखो मुझे बाहर की जानकारी नहीं है कि मैं जम्मू कश्मीर की बात कर लूँ, लद्दाख की बात करूँ, इधर की, क्योंकि मैं सीधी बात करूँगा आप लोगों से कि उन लोगों की जानकारी, उन लोगों की मैंने देखा है नाम मात्र भी कट ऑफ नहीं बढ़ती। लेकिन ये है कि हम लोगों को अभी समझदारी ये दिखाना है कि अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखना। अगर आप ऐसा करोगे कि पढ़ाई ही नहीं करोगे और बस एक ही चीज़ के भरोसे बैठ जाओगे तो उससे कुछ होना जाना नहीं है। बाद में ऐसा होगा कि आपका जो ये समय है, ये समय भी निकल गया, बाद में कोई पता ही नहीं चला कि बाद में समय भी नहीं रहा, पता चला वहाँ नाम भी नहीं आया। तो कम से कम हम अभी के टाइम पे पढ़ाई करेंगे तो वो पढ़ाई हमारे अगली भर्ती के लिए काम आएगी, क्योंकि समय जाने में पता नहीं चलता। आपको पता है कि जनवरी 2025 में इसकी वापस से एग्ज़ाम है, रेलवे की एग्ज़ाम है। तो आप लोगों को थोड़ी बहुत पढ़ाई कंटिन्यू रखना चाहिए, जैसे कि एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, जितना आपका भी मन लग रहा है। मुझे पता है कि अभी मन तो नहीं लगेगा, क्योंकि जब मेरिट आती है तो काफ़ी सारे बच्चों को ऐसा हो जाता है कि जब मेरिट आ जाए उसके बाद ही पढ़ाई में मन लगेगा, ये बात सही है। लेकिन बस परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। मैं यूपी की बात बता देता हूँ, हिंदी भाषी राज्यों की, जो यूपी, एमपी, राजस्थान, जहाँ जहाँ पर हिंदी बोली जाती है, हिंदी भाषी राज्य वाले जो उनकी कट ऑफ पहले ही काफ़ी गई है, तो वो लोग अपने कट ऑफ में को लेकर ज़्यादा परेशान ना हो। छः से सात या सात से आठ नंबर जिसके हैं, मैं हाईएस्ट बता रहा हूँ, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, उन लोगों का फाइनल चांस बनेगा इस बार। और नॉन हिंदी भाषी राज्य पाँच से छः नंबर जिसके हैं उनका बनेगा चांस। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे होते हैं जिनमें फिज़िकल की कट ऑफ बहुत ही कम लगाई जाती है, जैसे पचास नंबर, बावन नंबर, साठ नंबर, उन लोगों की कट ऑफ बाद में ज़्यादा देखने को मिलती है। ये हर भर्ती का नियम है। तो उनकी बीस नंबर भी बढ़ सकती है, पंद्रह नंबर भी बढ़ सकती है। जहाँ जहाँ पे स्टेट है, जैसे कि मेरा हाथ में पीडीएफ है, मैं आप लोगों को बता देता हूँ एक एग्जांपल के तौर पे। अब जैसे उड़ीसा है, उड़ीसा की ई डब्ल्यू एस की अस्सी नंबर गई है, जनरल एरिया की बात कर रहा हूँ मैं, ओ बी सी के सौ नंबर गई। तो ऐसे स्टेट जिनकी कट ऑफ शुरू में कम लगती है उसकी कट ऑफ बढ़ने के थोड़ा ज़्यादा चांस होते हैं, और बाकी जिनकी ऑलरेडी बढ़ चुकी है उनकी कट ऑफ अब ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, क्योंकि अगर उनकी पंद्रह बीस नंबर बढ़ेगी तो वो तो एक सौ साठ प्लस चले जाएंगे। तो ऐसा तो कुछ होना नहीं है, आपको पता है, क्योंकि बच्चों के बाउंड्री पे ही नंबर है अधिकतर। अभी जो क्वालिफाई हुए हैं उन लोगों के पाँच से छः नंबर वाले ही बाउंड्री पे इधर ही कंपटीशन है, किसी के दो नंबर ज़्यादा, किसी के तीन नंबर ज़्यादा, किसी के चार नंबर ज़्यादा, ये देखने को मिलेगा। बाकी हिंदी भाषी राज्य हैं जिसके भी सात से आठ नंबर प्लस है उनका फाइनल है इस बार, और जिनके कैटेगरी वाइज आप एक एक नंबर कम भी कर सकते हैं, एससी वाले एसटी वाले एक एक दो दो नंबर, और बाकी जो हैं मैं ये जनरल की हाईएस्ट बता रहा हूँ, और बाकी नॉन हिंदी वाले जो हैं पाँच से छः नंबर अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं, मैंने आपको अभी बता रहा हूँ मैं, कि जिनकी कट ऑफ शुरू में कम गई है, जैसे किसी की कट ऑफ गई साठ नंबर फिजिकल की, किसी की गई है सत्तर नंबर, तो उन लोगों की कट ऑफ में उछाल देखने को मिल सकता है। अब कितना मिल सकता है इसको बताना अभी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इन स्टेट की हमें अभी जानकारी नहीं है। कुछ केंद्र शासित प्रदेश ऐसे होते हैं जिनकी शुरुआत में कम जाती है, बाद में बीस नंबर देखने को मिलती है, ऐसा काफ़ी एग्ज़ामों में होता है। तो क्योंकि बच्चे आठ गुना बुलाने, अब आठ गुना में जितने बच्चे मिल गए तो उनको कम से कम कट ऑफ पे बुलाना पड़ता है, क्योंकि बच्चे ही नहीं मिलते उन लोगों को। जैसे वेस्ट बंगाल की मैं बात करूँ तो जनरल की आप देखो sixty nine E W S, O B C eighty nine, S C eighty two, S T eighty five, U R ninety five, तो इनका देखने को मिलेगा। जैसे एक सौ दस हो गया फाइनल, एक सौ पाँच, ऐसा कुछ देखने को आपको ज़रूर मिलेगा फाइनल में। तो आप लोगों को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आप लोग अपनी पढ़ाई को थोड़ा बहुत कंटिन्यू रखें, और नहीं भी मन लग रहा है तो आप लोग अभी आराम से रहें और अपने आप पे भरोसा रखें, बाकी चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। बाकी आप एंजॉय करें। तो ठीक है दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ध्यान रखें आप अपना। जय हिंद।